नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, हमने उपसर्ग वाले एपिसोड में देखा था कि उपसर्ग किस प्रकार लगाए जाते हैं, उसका उपयोग किस प्रकार हम कर सकते हैं। अब उनके जैसा ही, उपसर्ग जैसा ही एक और मुद्दा है जो हमने उस तास में देखा था, जिसका नाम है प्रत्यय। तो सबसे पहले हम वापस उपसर्ग का थोड़ा सा पुनरावर्तन कर ले। तो देखिए, उपसर्ग क्या है? तो उपसर्ग कहाँ लगाए जाते हैं? तो उपसर्ग है वह मूल शब्द के आगे लगाना होता है। जो मूल शब्द है उसके आगे हम उपसर्ग जोड़कर नया शब्द निर्माण कर सकते हैं। उदाहरण देखिए, धर्म हमारा मूल शब्द है, उसके आगे अ जोड़ने पर क्या मिला? अधर्म। दूसरा शब्द है ज्ञान, उसके आगे वी उपसर्ग लगाकर नया शब्द क्या हुआ? विज्ञान। योग, उसमें हमने प्र उपसर्ग जोड़ दिया है तो क्या बना हमारे लिए? प्रयोग। अंत, मूल शब्द अंत है, उपसर्ग अति है, तो हमने वो संधि के नियम वाले अंत में उपसर्ग देखे थे कि किस प्रकार वह संधि के नियम के अनुसार उपसर्ग उसमें समाहित हो जाते हैं। तो यहाँ बना क्या? अत्यंत। नियम क्या था वो आपको याद होगा कि ई या ई के बाद ह्रस्व या दीर्घ ई के बाद कोई भिन्न स्वर आता है तो उसका य बनाकर शब्द में उसका उल्लेख करना पड़ता है। तो यहाँ अत्यंत बन गया। उसके बाद अभी, उसके बाद आस, मूल शब्द आस है, उपसर्ग अभी, तो क्या बना? अभ्यास। अब आगे, अब हम आगे बात करने वाले हैं प्रत्यय की। तो उपसर्ग की बात करें तो उपसर्ग कहाँ लगाए जाते हैं? मूल शब्द के आगे। अब जब प्रत्यय की बात करते हैं तो प्रत्यय की सबसे पहले हमें परिभाषा देख लेनी चाहिए। तो प्रत्यय वे शब्दांश हैं, वे शब्दांश जो शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन करके नए शब्दों की रचना करते हैं, उसे प्रत्यय कहते हैं। परिभाषा में साफ दिखाई दे रहा है कि वे अंत में जुड़कर, अंत में जुड़ते हैं। उपसर्ग कहाँ जुड़ते हैं? मूल शब्द के आगे वाले भाग में जुड़ते हैं। जहां प्रत्यय है वहां मूल शब्द के अंत में यानी कि पीछे जुड़ते हैं। तो ये उसकी परिभाषा है। उदाहरण देख लीजिए, पढ़ प्रत्यय है आई, तो क्या बना? पढ़ाई। उसके बाद दूसरा शब्द है मूल लिख, उसमें अगर आई प्रत्यय जोड़ दिया तो क्या बनेगा? लिखाई। अब प्रत्यय के प्रकारों की बात करें तो कौन कौन से प्रकार हैं देखिए, प्रत्यय के केवल दो ही प्रकार हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। अब सबसे पहले हम कृत प्रत्यय की बात करेंगे। कृत प्रत्यय क्या है? तो कि वो धातुओं के अंत में जुड़कर, देखिए कृत प्रत्यय क्या है, जो मूल धातु रूप हैं उनके अंत में जुड़कर उनके अर्थ को परिवर्तित करने वाले प्रत्ययों को कृत प्रत्यय कहते हैं। यानी कि जो मूल धातुओं के अंत में जुड़ते हैं। जैसे सबसे पहले धातुओं की बात करें तो धातु वे हैं जिनसे हमारे मूल शब्दों का निर्माण हुआ है, यानी कि जितने भी शब्द है उनका, उनकी कोई ना कोई एक मूल धातु होती है, तो वे उन मूल धातुओं के अंत में जुड़कर हमारे लिए नए शब्दों का निर्माण करते हैं। देखिए यहाँ जैसे कि पीना, तो पियक्कड़, इसमें प्रत्यय कौन सा है? तो यहाँ लिखा है अक्कड़। देखिए यहाँ हमने आगे देखा था कि उपसर्ग में क्या है, जैसे उपसर्ग है वैसे सीधे ही मूल शब्द के आगे लग जाते थे, और कुछ ही ऐसे उपसर्ग थे जो थोड़ा सा परिवर्तन करने के बाद लगते थे। अब प्रत्यय क्या है, वो सीधे इनके पीछे समाहित हो जाएंगे, तो थोड़ा सा इसमें हमें ध्यान रखना पड़ सकता है, तो थोड़ा सा आपको भी ध्यान देना पड़ेगा। दूसरा शब्द है लेना, तो लेनदार, तो क्या बना इसमें प्रत्यय हमारा कौन सा है, दार। पढ़ना, तो उसका पढ़ाई, तो आई प्रत्यय है। अब हम इनको विभिन्न प्रत्ययों के माध्यम से आगे सीखने वाले हैं। अब संज्ञा बनाने वाले कृत प्रत्यय, सबसे प्रथम हमारा उपसर्ग है वह क्या है, आई। अब पढ़ना आई, तो क्या बनेगा, पढ़ाई। दूसरा है लिखना आई, तो क्या बनेगा, लिखाई। तीसरा है लड़ना आई, तो क्या बनेगा, लड़ाई। अब संज्ञा बनाने वाले कृत प्रत्यय में देखिए दूसरा प्रत्यय है आक, तैरना, वो धातु है, आक प्रत्यय है तो क्या बना, तैराक। लड़ना आक तो लड़ाक। अब प्रत्यय है आव, बहना आव, तो क्या बनेगा, बहाव। चुनना आव तो चुनाव। खींचना आव खींचाव।
अब आवट, सजाना, आवट तो क्या बनेगा? सजावट। उसके बाद मिलना, आवट तो क्या बनेगा? मिलावट। ई, लेकिन ई कैसी है वो ध्यान में रखने योग्य बात है कि ई हम यहाँ दीर्घ ई प्रत्यय लगता है तो हंसना, ई उसमें प्रत्यय है तो क्या बन जाएगा? हँसी। बोलना, ई प्रत्यय होगा तो क्या होगा? बोली। तो बचाना, त तो क्या बनेगा? बचत। खपाना, त तो क्या बनेगा? खपत। उसके बाद वाला प्रत्यय है ती, जैसे कि चढ़ना तो क्या बनेगा? चढ़ती। उसके बाद है पढ़ना तो क्या बनेगा? ती जोड़कर पढ़ती। अब नेक्स्ट उपसर्ग है नी, चाटना, उसमें अगर नी प्रत्यय जोड़ देंगे तो क्या बनेगा? चटनी। उसके बाद शुंघना, नी तो शुंघनी। हार, होना हार यानी कि होनहार। पालना हार तो क्या बनेगा हमारे लिए? पालन हार। अब विशेषण बनाने वाले कृत प्रत्यय की बात करें जो हमारे लिए विशेषण का काम करते हैं। अक्कड़ प्रत्यय है, भूलना मूल शब्द है तो क्या बनेगा? भुलक्कड़, जो एक विशेषण के तौर पर प्रयुक्त किया जाता है ये शब्द। घूमना कड़ तो घुमक्कड़। आऊ, बिकना तो बिकाऊ। टिकना क्या बनेगा? उसमें आऊ लगा देंगे तो टिकाऊ। आकू, लड़ना तो लड़ाकू। पढ़ना तो पढ़ाकू। एया, लिखना तो लिखेया। इसकी दो मात्रा होती है तो इसमें यहाँ इस प्रकार दो मात्रा का उल्लेख आपको करना पड़ेगा। उसके बाद गाना तो गवैया। उसके बाद दार, समझना तो क्या बनेगा? समझदार। अब दूसरा प्रकार है तद्धित प्रत्यय। तो सबसे पहले उसकी परिभाषा देख लें तो क्या है उसकी परिभाषा? जो प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण शब्दों के अंत में लगकर नए शब्द का निर्माण करते हैं उसे तद्धित प्रत्यय कहते हैं।
तद्धित प्रत्यय की परिभाषा क्या है कि ये प्रत्यय केवल संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण वाले शब्दों के अंत में ही लगते हैं, ये धातु के अंत में लगते हैं नहीं, क्योंकि धातु के अंत में जो प्रत्यय लगते हैं वो कैसे प्रत्यय होते हैं? वो कृत प्रत्यय होते हैं। और जो संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण के अंत में लगते हैं वो प्रत्यय हमारे लिए तद्धित प्रत्यय है। जैसे कि पंडित, पंडिताई, आई प्रत्यय है। जुर्म, जुर्माना तो आना प्रत्यय है। शिक्षा तो शिक्षक, इसमें अक प्रत्यय है। अब संज्ञा से संज्ञा बनाने वाले प्रत्यय, आई हमारा प्रथम प्रत्यय जिसमें पंडिताई और सेवकाई, पंडित और सेवक दोनों में प्रत्यय जोड़ने पर पंडिता और सेवकाई शब्द निर्माण किया गया है। आना, घटाना, हर्जाना, जुर्माना। आर, लोहार, सुनार और कुम्हार। अब आरी, भिखारी, पुजारी, इसमें हमने मूल शब्द दिए हैं भीख आरी तो भिखारी, पूजा आरी तो पुजारी। या वर्तनी थोड़ी सी ध्यान में रखने योग्य है क्योंकि इसमें कुछ परिवर्तन हो जाता है। उसके बाद इया, डिबिया, खटिया और कुटिया। अब इसमें देखिए इया प्रत्यय कैसा है? इया प्रत्यय हमारा ह्रस्व है, ह्रस्व ई है तो मात्रा भी कैसी रहेगी? ह्रस्व ही रहेगी, इसलिए मात्रा में भी देखिए यहाँ आपको थोड़ी सी दिक्कत न हो इसलिए यहाँ आसानी से देख सकते हैं, वो सा हमने करके दिया है। उसके बाद है इन, लुहारिन, पुजारिन, इसमें भी ई है वह कैसी है? छोटी यानी कि ह्रस्व ई है। इसके बाद दीर्घ ही, रस्सी, धनी और पहाड़ी। एरा, चचेरा और संपेरा। देखिए यहाँ चाचा और एरा मिलने पर चचेरा बनता है। सांप और एरा तो सपेरा, मामा तो मामा एरा तो क्या बनेगा? ममेरा। अक, शिक्षक, पाठक। कार, कार में देखिए जैसा है वैसे ही लिख जाता है पीछे, पत्रकार, कलाकार और चित्रकार। उसके बाद गर, जादूगर, बाजीगर और कारीगर। डी, पंखुड़ी, खिलाड़ी, यहाँ पंख और डी मिलाकर पंखुड़ी बना है, खेल और डी बनाकर क्या बना हमारे लिए? खिलाड़ी।
रंगत और संगत। ता, मानवता, कुशलता। त्व, देवत्व, मनुष्यत्व और पितृत्व। दार, जमींदार, पहरेदार, चौकीदार। पन, बचपन, लड़कपन, भोलापन। हरा, दोहरा, तिहरा, लकड़हरा। अब जो ये शब्द है वह संज्ञा से विशेषण बनाने वाले प्रत्यय है। प्रथम है आ, भूखा, प्यासा। आलू, दयालु, कृपालु, श्रद्धालु। इक, तो यहाँ इक कैसा प्रत्यय है? ह्रस्व इक है। तो आपको वर्तनी भी ध्यान में रखने योग्य बात है कि जब हम वर्तनी का मुद्दा सीखेंगे उसमें कुछ ऐसे प्रत्यय आएंगे जो हमेशा ऐसे ही रहेंगे, जैसे कि इक प्रत्यय है, इसमें इक हमेशा कैसा रहेगा? ह्रस्व इक ही रहता है, जैसे कि धार्मिक और सामाजिक। उसके बाद इत प्रत्यय में भी इत कैसा रहेगा? ह्रस्व ई, अंकुरित, पल्लवित। उसके बाद दीर्घ ई, जंगली, जापानी, गुजराती। उसके बाद इन, शौकीन, नमकीन और रंगीन। ईय, भारतीय, पर्वतीय, इसमें ईय प्रत्यय कैसा है? दीर्घ है। तो जब भी कभी वर्तनी या प्रत्यय की बात आती है तब ईय कैसा होना चाहिए? हमेशा दीर्घ होना चाहिए। इला, चमकीला, रंगीला, इसमें भी ई कैसा है? दीर्घ है। उ, झगड़ालू, पेटू। खोर, शुद्धखोर, घुसखोर। मई, ममतामय, सुखमय, जलमय। मई, ममतामयी, त्यागमयी और अंत में दयामयी। अब विशेषण से संज्ञा बनाने वाले आई, अच्छाई, बुराई, भलाई। आस, मिठास, खटास और तिखास। आहट, कड़वाहट, गर्माहट। ईमा, यहाँ ई कैसा है? तो के ह्रस्व है। कालीमा, लालीमा और महिमा। यहाँ दीर्घ ई, गरीबी, अमीरी, जुबानी।
ता, मूर्खता, वीरता, लघुता। पन, गोरापन, हल्कापन। पा, मोटापा, बुढ़ापा। अंदाज, गोलंदाज, तीरंदाज। दान, कमलदान, फूलदान। आना, नजराना, शुक्राना। अब अरबी फारसी के कुछ प्रत्यय हैं। नाक, खतरनाक, शर्मनाक। दार, समझदार, कर्जदार। बाज, चालबाज, दगाबाज। मंद, जरूरतमंद, अक्लमंद। खोर, रिश्वतखोर, शुद्धखोर, आदमखोर। हमने उपसर्ग और प्रत्यय दोनों अलग अलग देखे हैं, लेकिन कुछ शब्दों में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों एक साथ पाए जाते हैं। ऐसे शब्दों का हम आज अभी अध्ययन करने वाले हैं, जिसमें उपसर्ग भी है, प्रत्यय भी सम्मिलित है। तो ऐसे अनेक शब्द हैं हमारे पास, उनमें से कुछ शब्दों को हम यहाँ देखने वाले हैं, जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय दोनों सम्मिलित है। प्रथम शब्द है प्रायोगिक, उसमें प्र, आ, योग और इक। मूल शब्द कौन सा है? योग। उसमें योग मूल शब्द है तो आगे जो भी लगा है वो क्या बनेगा हमारे लिए? उपसर्ग। तो प्र और आ, ये दोनों क्या बनाएंगे हमारे लिए? उपसर्ग। तो और इक क्या बनेगा? प्रत्यय। उसके बाद सुलभता, सुलभता, लब हमारे लिए क्या है? मूल शब्द। आगे सु क्या बनेगा? उपसर्ग और पीछे प्रत्यय। बदनामी, बद नाम ई, तो नाम अगर हमारा मूल शब्द है तो बद क्या बनेगा? हाँ, सही बात है, उपसर्ग और ई प्रत्यय। बेइज्जती, बे इज्जत ई, इज्जत मूल शब्द है तो बे क्या बनेगा? वेरी गुड, उपसर्ग और ई प्रत्यय। उसके बाद अपमानित, अपमान ईत, इसमें अप उपसर्ग और इत प्रत्यय। विनम्रता, वी नम्रता, तो वी क्या बनेगा? उपसर्ग और ता प्रत्यय। अंतिम वाला शब्द है निर्दयता, निर्दयाता, तो इसमें सबको मिलाकर क्या बनता हमारे लिए? निर्दयता। अब हमने उपसर्ग और प्रत्यय दोनों अलग अलग हैं, ये सीख लिया। और उन दोनों का प्रयोग एक साथ शब्दों में भी हो सकता है, वो भी हमने सीख लिया। अब आपके लिए कुछ स्वाध्याय है, उपसर्ग, प्रत्यय, स्वाध्याय। इन शब्दों में से अगर उपसर्ग अलग होता है तो उपसर्ग अलग कीजिए, प्रत्यय अलग होते हैं तो प्रत्यय अलग कीजिए, या कुछ शब्द ऐसे भी हो सकते हैं जो हमने अभी पीछे देखे जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय दोनों होते हैं, तो दोनों को अलग कीजिए। तो आपके सामने इतने शब्द हैं, इनमें से आपको उपसर्ग और प्रत्यय अलग करने हैं।